नमस्कार, स्वागत है। मैं आपका दोस्त संजीव। स्वागत है आज के ब्लॉग्स में। और आज के ब्लॉग्स में आप बने रहिए और मैं आपको ले चल रहा हूँ गोपालगंज ज़िले के ऊंचका गांव प्रखंड में ghoraghat में स्थित एक पुराने मंदिर में, जहाँ पर माँ भवानी का मंदिर है और ठीक बगल में एक नदी है जिसको हम लोग vaan ganga नदी भी कहते हैं और daha nadi भी कहते हैं। दाहा नदी के तट पर स्थित इस दुर्गा मंदिर का निर्माण ठीक उसी समय किया गया जब थावे में दुर्गा मंदिर का निर्माण किया गया था। हथुआ राज के द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया है। मेरे ठीक पीछे यह मंदिर है, आप देख सकते हैं। और एक श्रद्धालु भी यहाँ पे आए हुए हैं। मैं उनसे पूछूंगा कि इस मंदिर के बारे में, यहाँ की आस्था के बारे में, देवी के बारे में आप बताइए, हमारे व्यूअर को बताइए। बोलिए इस मंदिर के बारे में यहाँ बताइए।
यह मंदिर थावे मंदिर के समय का बना हुआ है और यहाँ बहुत भीड़ लगती है, बहुत श्रद्धालु आते हैं और मनोकामना यहाँ पूर्ण होती है।
जी।
एक ghoraghat जगह का नाम है और घोड़ा पर सवार ये देवी है और इनका मैं वहाँ पर है सो सिंहासनी है, शेर पर सवार है और यहाँ घोड़ा पर सवार है।
अच्छा जी।
राजा manan sen के समय की ये स्थापित मंदिर है।
अच्छा, किसके द्वारा स्थापित किया गया था मंदिर?
मंदिर तो राजा manan sen ने, राजा manan sen थे हथुआ राज के राजा, और वो है सो हठ कर दिए कि देवी का दर्शन कराओ।
अच्छा, दर्शन करेंगे।
उसी के चलते है सो रहसु स्वामी है सो देवी को आवाहन किया और कामरूप कामाख्या से चली और पटना होते हुए ghoraghat में आकर निवास ली और इसके बाद थावे में प्रकट हुई।
अच्छा, माँ यहाँ पे आई थी और यहाँ पर विश्राम की थी। यहाँ पे।
यहाँ पर विश्राम की थी उनके रहसु स्वामी के कहने के अनुसार कि अभी से राजा manan sen मान जाएं और देवी को हम वापस कर देंगे, नहीं तो ये है सो राज विध्वंस हो जाएगा।
अच्छा, rahsu bhagat.
और वही हुआ।
अच्छा, यहाँ से, यहाँ से मतलब अंतिम चेतावनी उनको दी थी rahsu bhagat के माध्यम से कि आप अभी से मान जाइए, नहीं तो आपका विध्वंस तय है।
अंतिम चेतावनी जी तय है और वही हुआ।
अच्छा, वही हुआ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये रस, rahsu bhagat के बुलाने पर माँ पटन देवी से आमी आई थी और आमी के बाद माँ ghoraghat के इस जगह पे आई थी और इस जगह पर माँ ने विश्राम किया था। आइए, हम मंदिर के बिल्कुल पास हैं और सामने देवी माँ का मंदिर है। मैं आपको देवी माँ के दर्शन कराऊंगा, अभी ले जा रहा हूँ दर्शन कराने। हथुआ राज परिवार की राजमाता इस मंदिर में प्रतिवर्ष पूजा अर्चना करती हैं और हमेशा आती भी रहती हैं। राजेंद्र प्रसाद जी की एक दुकान है जो प्रसाद यहाँ बेचते हैं। श्रद्धालु इनके यहाँ से प्रसाद लेते हैं और माता भवानी को चढ़ाते हैं। तो मैं बात करूँगा राजेंद्र प्रसाद जी से कि यहाँ कब कब भीड़ होती है ज़्यादा और श्रद्धालु कब ज़्यादा आते हैं। राजेंद्र प्रसाद जी, यहाँ कब भीड़ होती है ज़्यादा माँ भवानी के पास?
सोमवार का होती है और शुक्र के।
यहाँ यहाँ जो देवी माँ का मंदिर है, माँ यहाँ पर पांच घोड़ों पर सवार हैं और यहाँ सामने एक नीम का हम पेड़ देख रहे हैं। लोगों की आस्था इस पेड़ से भी जुड़ी हुई है। जब भी कोई मंदिर में पूजा करने आता है तो इस पेड़ के पास भी आता है और यहाँ भी प्रसाद चढ़ाया जाता है। हमारे ठीक बगल में एक और दुकान है यहाँ पे जहाँ प्रसाद की बिक्री की जाती है। उनसे ही बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम है ललन शाह।
ललन शाह। अच्छा ललन शाह जी, ये बताइए कि यहाँ कब कब भीड़ ज़्यादा होती है और लोग जो हैं माँ के बारे में किस तरह की आस्था रखते हैं?
यहाँ पर तो भीड़ बराबर रहती है तो सुख सोमवार के ज़्यादा होती है। और नवरातन में तो खैर भीड़ होखबे ही करती है यहाँ पर।
अच्छा, नवरात्र में यहाँ ज़्यादा भीड़ होती है। अच्छा, ऐसी मान्यता है कि यहाँ तांत्रिक पूजा भी ज़्यादा होती है, सही बात है?
हाँ वो लोग आते हैं तांत्रिक लोग अपना पूजा करते हैं अलग बैठ के अपना होम जाप करके जाते हैं।
अच्छा, मतलब तांत्रिक लोग भी नवरात्र के समय यहाँ पर आते हैं और पूजा पाठ करते हैं। एक एक और भी यहाँ पर एक कहानी दंत कथाओं के रूप में प्रचलित है कि भगवान राम जब शादी करके लौट रहे थे तो इसी जगह पर माता सीता को प्यास लगी थी और माता सीता ने यहीं पर लक्ष्मण जी से कहा था कि मुझे प्यास लगी है, मुझे पानी पीना है। तब लक्ष्मण जी ने यहाँ पर बाण का अनुसंधान किया, उसे ज़मीन में छोड़ा। ज़मीन में छोड़ते ही वहाँ से पानी निकलने लगा, गंगा प्रकट हुई और तब से यहाँ की एक जलधारा अनवरत बह रही है। इस जलधारा को हम लोग वाण गंगा के नाम से भी जानते हैं और इसे दाहा नदी के नाम से भी जानते हैं। आपके सामने ये जो नदी दिखाई दे रही है वही दाहा नदी है, जिसे वाण गंगा भी कहा गया है। आप इस नदी को देख सकते हैं। इस नदी का पानी कभी नहीं सूखता है, हमेशा बहते रहता है। अभी इस पर एक पुल भी यहाँ पे बना हुआ है।